अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बात करेंगे अबाउट पर्सनल डेवलपमेंट। आखिर ये पर्सनल डेवलपमेंट क्या है और इसका क्या असर है हमारी ज़िंदगी के मुतालिक। तो भाई पर्सनल डेवलपमेंट का मतलब होता है ख़ुद को इम्प्रूव करना, ख़ुद को बेहतर बनाना। वो किस में बेहतर बनाना? भाई अपनी स्किल में बेहतर बनाना, अपनी स्किल को इम्प्रूव करना, अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करना और अपने करेक्टर को इम्प्रूव करना, अपने करेक्टर को बेहतर बनाना। जैसे हमारा एटीट्यूड, हमारा बिहेवियर, हमारी डेली रूटीन्स वगैरह जो होती हैं उसको बेहतर बनाना पड़ता है। This is the personal development. तो भाई अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि हम अपनी लाइफ को कैसे इम्प्रूव करें, अपनी लाइफ को कैसे बेहतर बनाएं। तो सबसे पहले मेरे भाई आपकी जो वैल्यू है, अपना जो आपने जो अपने करेक्टर की जो वैल्यू बनाई है उसको बेहतर बनाएं। दूसरा, अपना कोई मकसद बनाए, ज़िंदगी में मुझे बनना क्या है। वो मौला अली का कौल भी है कि वो इंसान फजूल है जिसका कोई मकसद नहीं है। तो मेरे भाई सबसे पहले अपना कोई मकसद बनाएं, अपना कोई गोल बनाएं, टारगेट सेट करें कि मुझे ज़िंदगी में आखिर बनना क्या है। तो अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि भाई हम मकसद कैसे बनाएं, अपना गोल कैसे बनाएं आखिर, और उसको अचीव कैसे करें। तो मेरे भाई सबसे पहले तो जो आपके ख्वाब हैं, जो आपके ड्रीम हैं, उसके बारे में सोचो और फिर एक मकसद बनाओ, उसको वजह दो कि आखिर आपको एक टारगेट क्यों बनाना है, ये आपको गोल अचीव क्यों करना है, इसका क्या मकसद क्या है, आखिर इसकी वजह क्या है। तो आपके जब ख्वाब होंगे कि भाई मुझे मेरे ये ख्वाब पूरा करने के लिए मुझे ये गोल अचीव करना है, ये मकसद बनाना है और मुझे इसको अचीव करना है, ये अपना ख्वाब पूरा करने के लिए। तो भाई अब यहाँ पे सवाल तीसरा पैदा होता है कि हम अपने ख्वाब कैसे पूरे करें, कैसे ख्वाब पूरे करें। तो मेरे भाई मैं आपको एक स्टोरी बता रहा हूँ सोनू शर्मा की। सोनू शर्मा से किसी ने पूछा कि भाई आप ये इतने बड़े ख्वाब बनाते हो और इसको अचीव कैसे करते हो। तो उसने बोला कि दुनिया ने जो मेरे दिमाग में डाली हुई है कि पैसा पेड़ पे नहीं उगता, सबसे पहले तो मैंने इसको भुलाया कि पैसा पेड़ पे नहीं उगता, ये सारा गलत है। पैसा कमाना इतना मुश्किल नहीं है जितना हमें बताया गया है। तो सबसे पहले अपना माइंड चेंज करो, अपना माइंड सेट चेंज करो और अपना जो ख्वाब है उसको इमेजिन करो।
तो सोनू शर्मा से किसी ने पूछा कि आप अपने ख्वाब ये पूरे कैसे करते हैं आखिर फिर? तो उसने बोला कि मेरा जो इमेजिनेशन पावर है, मैं उसको समझ गया था कि भाई इमेजिनेशन में बहुत पावर होता है। तो जब भी मैं किसी चीज़ का ख्वाब देखता था या मैं सोचता था तो उसकी एक पिक्चर बना के अपनी दीवार पे लगा देता था। और जब मैं सोता था तब भी उसे देखता था और जब भी उठता था तब भी उसे देखता था। तो मेरे दिल में एक अलग ही एनर्जी, एक पावर महसूस होता था। और फिर मुझे एक ऐसा रास्ता दिखा नेटवर्क मार्केटिंग का, जिसमें मैं लग गया और मैं आज बहुत ही कामयाब हूँ। तो मेरे भाई, सबसे पहले अपनी ख्वाबों की एक लिस्ट बनाओ और उसको एक दीवार के सामने टांग दो, जिसको आप सुबह से उठते ही देखो और जैसे ही सोते हैं तो भी उसे देखो। जब आप ऐसा करेंगे तो आपके सामने कई रास्ते खुलेंगे और जब आपके सामने कोई रास्ता खुले तो आपको एक मजबूत फैसला करके उस पर डट जाना है और इंशाअल्लाह आप कामयाब होंगे। तो कहते हैं कि मेरे भाई, बेमकसद जो होती है ना ज़िंदगी, उसकी कोई मीनिंग नहीं होती, उसका कोई मतलब कि कोई वैल्यू नहीं होती। तो सबसे पहले तो अपना एक मकसद बनाओ, एक वैल्यू बनाओ, अपना एक गोल बनाओ और उसको अचीव करो। और ये जो पुरानी बातें, पैसा पेड़ पे नहीं उगता, भाई इन चीज़ों को छोड़ दो और रिसर्च करो, खुद को थोड़ा पर्सनल डेवलप करो मेरे भाई, तभी आप कामयाब हो हो पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रही होगी। So like, subscribe my channel and share my video with your friends. Thanks for watching.